नमस्कार, SBT News पर आप देख रहे हैं राजस्थान के श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। लॉकडाउन के चलते हनुमानगढ़ में फंसे बिहार के मजदूरों और प्रवासियों को लेकर स्पेशल ट्रेन आज दोपहर जंक्शन रेलवे स्टेशन से रवाना हुई। इस अवसर पर जिला कलेक्टर जाकिर हुसैन और पुलिस अधीक्षक राशि डोगरा सहित अनेक आला अधिकारी उपस्थित रहे। रवानगी से पहले बिहार मूल के लोगों के चेहरे पर खुशी साफ झलकती नजर आई। जिला कलेक्टर जाकिर हुसैन ने बताया कि हनुमानगढ़ पूर्णिया श्रमिक स्पेशल ट्रेन में 1236 लोग रवाना किए गए। ट्रेन को दोपहर एक बजकर बीस मिनट पर रवाना कर दिया गया। और अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। चूरू जिले के राजगढ़ में नए थाना प्रभारी महेंद्र चावला ने आज कार्यभार संभाल लिया। एसएचओ विष्णु दत्त बिश्नोई द्वारा तनाव की स्थिति होने पर आत्महत्या कर लिए जाने के बाद पुलिस अधीक्षक तेजस्वी गौतम ने चावला को राजगढ़ थाने की कमान सौंपी है। गौरतलब है कि चावला भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो में भी कार्य कर चुके हैं। राजगढ़ में राजनीतिक हस्तक्षेप के बीच महेंद्र चावला के लिए यहां कार्य करना उनके लिए चुनौतीपूर्ण होगा। इधर कोरोना संक्रमण को लेकर लॉकडाउन के दौरान श्री गंगानगर में फंसे जम्मू कश्मीर के 18 जनों की आज घर वापसी हो गई। जिला प्रशासन ने सरकारी खर्चे पर बस का इंतजाम करके इन लोगों को रविवार शाम को साधुवाली स्थित आश्रय स्थल से रवाना किया। जिला परिवहन अधिकारी सुमन डेलू ने बताया कि लॉकडाउन में फंसने पर 18 जनों को साधुवाली स्थित सरकारी स्कूल में ठहराया गया था। जिला प्रशासन ने बस का इंतजाम करके कल शाम को स्क्रीनिंग कर भोजन के पैकेट देकर रवाना किया। आज दोपहर वे सकुशल अपने घर पहुंच गए। श्रीगंगानगर जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी महावीर राजपुरोहित ने आज पंचायत समिति में ग्राम विकास अधिकारियों की बैठक लेते हुए कहा कि जनता जल योजना से हो रही लापरवाही को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने विकास अधिकारी और ग्राम विकास अधिकारियों के कार्यों की प्रगति रिपोर्ट लेकर खासी नाराजगी जताई। सीईओ ने कहा कि ग्रामीणों तक साफ और स्वच्छ पानी पहुंचे, ये राज्य सरकार की प्राथमिकता है, लेकिन इस योजना में बड़े स्तर पर लापरवाही बरती जा रही है। ग्रामीण स्वच्छ पानी पीने को तरस रहे हैं। श्रीगंगानगर के बसंती चौक स्थित कर्फ्यूग्रस्त क्षेत्र में सोमवार को भी दूध, सब्जी सहित अन्य आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति पुलिस पहरे के बीच हुई। क्षेत्र में पुलिस का पहरा निरंतर जारी है। सोमवार को भी ब्रह्म कॉलोनी के आसपास के क्षेत्रों में पुलिसकर्मी बड़ी संख्या में गश्त करते नजर आए। पुलिस की निगरानी में ही आज सुबह दूध, सब्जी की आपूर्ति करवाई गई। दोपहर बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम ने क्षेत्र में पहुंचकर घरों में सर्वे किया। इस दौरान पुलिस द्वारा भी आमजन से घरों में रहकर स्वास्थ्य विभाग की टीम का सहयोग करने की अपील की गई। खबर आ रही है कि मेडिकल स्टोर्स पर दवाइयों के अलावा कॉस्मेटिक प्रोडक्ट भी बेचे जा रहे हैं। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय स्थित कई मेडिकल स्टोर्स पर लॉकडाउन के दौरान दवाइयों के अलावा कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बेचे जा रहे हैं। यही हाल थैलीबंद दूध बेचने वाले बूथों पर देखने को मिल रहा है।
जानकारी के अनुसार मॉडिफाइड लॉकडाउन के दौरान जिला मुख्यालय पर कई मेडिकल स्टोर्स पर दवाइयों के अतिरिक्त अन्य उत्पाद भी बेचे जा रहे हैं। इनमें कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स के अलावा जनरल स्टोर पर बिकने वाले घरेलू आइटम भी शामिल हैं। इस संबंध में जनरल स्टोर्स का संचालन करने वाले कुछ दुकानदारों ने आपत्ति जताई है। कोरोना महामारी के बीच लॉकडाउन की बंदिशों के साथ श्रीगंगानगर सहित प्रदेश भर में ईद उल फितर सादगी के साथ मनाई गई। लोगों ने अपने घरों पर ही ईद की नमाज अदा की। वक्फ कमेटी सदर मोहम्मद चिरागदीन ने बताया कि इलाके में कहीं भी ईद की सामूहिक नमाज नहीं हुई। ईदगाह और मस्जिदों में भी केवल पाँच पाँच नमाजियों ने ईद की नमाज अदा की। उन्होंने बताया कि समाज के लॉकडाउन और सरकार की गाइडलाइन की पालना करते हुए लोगों ने अपने घर पर ही बड़े सादगीपूर्ण तरीके से ईद मनाई। इधर हनुमानगढ़ से खबर है कि युवक की हत्या करके शव को डिग्गी में डाला गया। हनुमानगढ़ में खोया पुलिस थाना क्षेत्र के गांव सिरंगसर में युवक की हत्या करके शव को डिग्गी में डालने का मामला सामने आया है। प्रथम दृष्टया मामला आत्महत्या का है, लेकिन पुलिस ने मृतक के पिता की रिपोर्ट पर कई जनों पर हत्या का मुकदमा दर्ज किया है। थाना प्रभारी जगदीश कड़वासरा ने बताया कि मृतक 25 साल का श्योकरण के शव को डिग्गी से निकालकर अस्पताल में पहुंचाया गया। आज पोस्टमार्टम करवाया गया है। घटनास्थल का निरीक्षण करने पर प्रथम दृष्टया आत्महत्या का मामला लगता है, फिर भी हत्या के पहलुओं को ध्यान में रखते हुए जांच की जा रही है। श्रीगंगानगर जिले के पदमपुर थाना क्षेत्र में पिछले वर्ष लावारिस हालत में हजारों की संख्या में नशीली गोलियां मिलने के मामले में पूछताछ के लिए पुलिस ने एक युवक को गिरफ्तार किया है। कोतवाली पुलिस के अनुसार पदमपुर थाना क्षेत्र में जुलाई 2019 में लावारिस हालत में अड़सठ हजार नशीली गोलियां बरामद की गई थी। तत्कालीन पदमपुर थाना प्रभारी ने इस मामले में अज्ञात के खिलाफ मामला दर्ज किया था। पिछले दिनों सदर पुलिस ने जोधपुर के मनीष परिहार को गिरफ्तार किया है। इस युवक को न्यायिक हिरासत में लिया गया है। अब कोतवाली पुलिस द्वारा इस युवक से नशीली गोलियों के बारे में पूछताछ की जाएगी और 24 मई को इसे गिरफ्तार कर लिया गया था। श्रीगंगानगर के आस्था किडनी व जनरल अस्पताल में भर्ती रायसी नगर का एक रोगी कोरोना जांच में नेगेटिव आया है। ये रोगी 15 से 18 मई के बीच हिसार के एक अस्पताल में भर्ती रहा था। बाद में वो यहाँ आस्था किडनी हॉस्पिटल में भर्ती हो गया। डॉक्टर संदीप चौहान ने बताया कि जिस समय ये रोगी हिसार में भर्ती था, उसी दौरान वहां पर एक अन्य रोगी का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया था। इस कारण रोगी का यहां टेस्ट किया गया। मॉडिफाइड लॉकडाउन के तहत श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर जैसे जैसे गर्मी का असर बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे ट्रैफिक जाम भी बढ़ रहा है। पिछले सप्ताह के मुकाबले सोमवार को सड़कों पर ट्रैफिक जाम अधिक रहा। जानकारी के अनुसार लॉकडाउन के पिछले चरणों में जिला मुख्यालय की सड़कों पर ट्रैफिक कम देखा गया था। बाद में जैसे ही लॉकडाउन के तहत छूट मिलती गई, वैसे वैसे सड़कों पर लोगों और वाहनों की आवाजाही बढ़ने लगी। पिछले कुछ दिनों से सड़कों पर वाहनों की संख्या तेजी से बढ़ी है। श्रीगंगानगर में बाजार खुलने और यूपी बिहार के लोगों के अपने गांव वापस लौट जाने के कारण गली मोहल्लों में फेरी लगाकर फल सब्जी बेचने वालों की संख्या कम हो गई है।
इसका एक कारण गर्मी अधिक होना भी माना जा रहा है। 24 मार्च को जब प्रथम लॉकडाउन चालू हुआ था तो गोलगप्पे, बर्गर, छोले कुलचे और कबाड़ सहित विभिन्न तरह के काम करके अपना और अपने परिवार का जीवन यापन करने वाले बेरोजगार हो गए थे। ऐसे में अधिकांश को फल सब्जी विक्रय करने के काम से ही सहारा मिला। इससे लॉकडाउन के दौरान गलियों में फेरी लगाकर सब्जी बेचने वालों की संख्या अधिक हो गई थी। अब लॉकडाउन में बाजार खुलने के बाद वे सभी लोग अपने पुराने काम पर लौट गए हैं। श्रीगंगानगर में नई धान मंडी में सोमवार को गेहूं के साथ अन्य जिंसों की करीब 1000 ट्रालियां आने से व्यवस्था प्रभावित रही। इस दौरान सूरतगढ़ मार्ग पर ट्रैक्टर ट्रॉलियों की लंबी कतार लगी रही। इन ट्रैक्टर ट्रॉलियों को ई पास की जांच के बाद ही मंडी में प्रवेश दिया गया। कृषि उपज मंडी समिति सचिव लाजपत राय खुराना ने बताया कि आज से मंडी में गेहूं के अलावा बाकी कृषि जिंसों की ट्रालियों पर लगाई गई पाबंदी एक बार हटा दी गई है। गेहूं की ट्रालियां निर्धारित संख्या में ही पूर्व की तरह मंगवाई जा सकेंगी। राजस्थान रोडवेज की ओर से प्रस्तावित मोक्ष कलश यात्रा स्पेशल बस सेवा के सोमवार को श्रीगंगानगर से एक भी बस नहीं चलाई गई। आगार प्रबंधन का कहना है कि यात्री मिले तो ही बस को मुख्यालय से प्राप्त आदेश के अनुसार चलाया जा सकेगा। गंगानगर आगार प्रबंधक मनोज कुमार बंसल ने बताया कि मोक्ष कलश स्पेशल बस के लिए मुख्यालय की ओर से रविवार शाम छह बजे से ऑनलाइन पंजीयन शुरू कर दिए गए हैं। संबंधित यात्री को निगम की वेबसाइट पर जाकर मोक्ष कलश स्पेशल पंजीयन लिंक पर क्लिक कर पंजीयन फॉर्म को भरना होगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।